Hello friends, welcome to my channel learning English. आज मैं आपको सिखाऊंगी कुछ डेली यूज़ होने वाले Sentences जो आप आम बोलचाल में यूज़ कर सकते हो। जैसे कि हमारा जो फर्स्ट Sentence है वो है ज़िद मत करो, डोंट इंसिस्ट। यहाँ पर डू नॉट को क्लब करके डोंट बनाया गया है, तो यहाँ पे डोंट ही बोला जाता है, डोंट इंसिस्ट मतलब ज़िद मत करो। नेक्स्ट Sentence है वो नहीं आएगा, ही वॉन्ट कम। यहाँ पर वॉन्ट वुड नॉट का क्लब फॉर्मेशन है। मॉडर्न इंग्लिश में वुड नॉट का यूज़ नहीं किया जाता है, बल्कि इसकी जगह पर हम वॉन्ट का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट Sentence है मैं जल्दबाजी में भूल गया, आई फॉरगॉट इन हेस्ट। यहाँ पे हेस्ट का मतलब होता है जल्दी और फॉरगॉट का मतलब होता है भूल गया। यहाँ पे ये जो Sentence है ये पास्ट इंडेफिनाइट यानी कि बीते हुए काल का Sentence है। नेक्स्ट Sentence है मैं यही कहना चाह रहा था, that's what I wanted to say. ये Sentence भी बीते हुए काल का है। यहाँ पे दैट्स व्हाट एक वर्ड है जिसका मतलब होता है यही, that's what I wanted to say. Next word है जो कि नेक्स्ट Sentence है, मैं एक, मैं घर के काम कर रही हूँ, I am doing household chores. Household chores एक ऐसा वर्ड है जो कि घर के कामों के लिए यूज़ किया जाता है। ये Sentence प्रेजेंट कंटिन्यूस का है। नेक्स्ट Sentence है कितने बजे, at what time. At what एक सिंगल वर्ड है, यहाँ पर इसका यूज़ यहाँ के लिए कितने के लिए यूज़ हुआ है, कितने बजे, at what time. Next sentence है मैं तो बस मजाक कर रहा था, आई वॉज जस्ट किडिंग। ये Sentence पास्ट कंटिन्यूस का है, इसलिए किड के साथ आईएनजी का यूज़ किया गया है, I was just kidding. Next sentence है तुमने मुझे देर करवा दी, you made me late. You made me late. ये Sentence यहाँ पे इसके लिए, यहाँ पे इस Sentence में मेड का यूज़ हुआ है, ये Causative verb है, Causative verb का Sentence है ये पूरा, you made me late. Causative verb की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो Causative verb पर वीडियो देख सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट Sentence है क्या समय हुआ है, what time is it. What time is it. Next sentence है मैं उसे अच्छी तरह से जानता हूँ, I know him very well. ये Sentence प्रेजेंट इंडेफिनाइट का है क्योंकि यहाँ पर ता हूँ का यूज़ हुआ है। जिस, जिस भी Sentence में ता हूँ, ते ही, ते हूँ, ती हूँ इसका यूज़ किया जाता है, उसके लिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होता है। I know him very well, मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ। नेक्स्ट Sentence है मुझे नींद आ रही है, I am feeling sleepy. I am feeling sleepy. ये Sentence प्रेजेंट कंटिन्यूस का है, इसलिए फील के साथ आईएनजी का यूज़ हुआ है। नेक्स्ट Sentence है कुछ तो गड़बड़ है, समथिंग इज फिशी। जैसे कि बोला जाता है कुछ तो गड़बड़ है, मतलब कुछ तो दाल में काला है, तो इसके लिए भी बोला जाता है समथिंग इज फिशी। हमारा नेक्स्ट Sentence है मेरा हाथ सुन हो गया। My hand got numbed. My hand got numbed. ये Sentence पास्ट इंडेफिनाइट का है, इसलिए यहाँ पे गॉट का यूज़ हुआ है, गेट की सेकेंड फॉर्म का। नेक्स्ट Sentence है, अपना मूड ठीक करो। Cheer yourself up. Cheer up mood ठीक करने के लिए यूज़ हुआ है, चीयर अप इसको मूड ठीक करने के लिए बोला जाता है। Cheer yourself up. Next sentence है, मैंने तुम्हें कॉल नहीं किया था। I didn't call you. ये डिडंट did not का क्लब फॉर्मेशन है, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन होगी वो होगी didn't. I didn't call you, मैंने तुम्हें कॉल नहीं किया था। नेक्स्ट Sentence है, मेरा सिर मत खाओ। Don't nag me. Don't ये क्लब फॉर्मेशन है do not का। नेक्स्ट Sentence है, आपका घर कितनी दूर है। How far is your house. How far कितनी दूर के लिए यूज़ हुआ है। आपका घर कितनी दूर है, how far is your house. Next sentence है, मैंने तुम्हें बहुत याद किया। I missed you so much. ये Sentence पास्ट इंडेफिनाइट का है, इसलिए यहाँ पे मिस की सेकंड फॉर्म मिस्ड का यूज़ हुआ है। I missed you so much. Next sentence है, बात को और मत बढ़ाओ। Don't stretch the matter further. Stretch बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है और यहाँ पे अगर हम इसके आगे डोंट लगा देंगे, don't stretch मतलब मत बढ़ाओ, don't stretch the matter further. Next sentence है, जब भी आओ मुझे बता देना। Let me know whenever you come. Let me know ये मुझे बताने के लिए यूज़ हुआ है, मुझे बता देना। इसके लिए हम दूसरे वर्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि let me inform, let me inform whenever you come, या फिर inform me whenever you come. इस तरह से हम इसको तीन तरीके से बना सकते हैं। जब भी आओ मुझे बता देना। नेक्स्ट Sentence है, ये मेरा है। This is mine. This is mine. तो फ्रेंड्स, ये थे आज के कुछ Sentences जो कि आम बोलचाल में यूज़ किए जाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करें अगर आपकी।